Hello students, welcome to Agri Master. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि C G P P H T की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है, आप इसको अपने मोबाइल से खुद कैसे भर सकते हैं। इसके लिए आपको सबसे पहले गूगल पर जाना है और लिख देना है Cgdte। इस तरह से आप सर्च करने के बाद पहली जो वेबसाइट आती है उसको ओपन कर लेंगे और इसके ओपन हो जाने के बाद आपको जो पेज शो होगा वो कुछ इस तरह का होगा। नया पेज खुल जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको दिखाई देगा एडमिशन इन्फो। वहाँ पर जो तीसरा ऑप्शन है ऑनलाइन काउंसिलिंग 2021-22, उस पर टच करना है। इस पर टच कर लेने के बाद आपको फिर से एक नया पेज खुलेगा जहाँ पर एक लिंक दिखाई देगा। ऑनलाइन लिंक के बगल में जो लिंक दिया हुआ है उस पर टच करना है आपको। देखिए ऑनलाइन काउंसिलिंग 2021-22 लिखा हुआ है। टच करने से कहता है ओके दबाने के लिए। ओके दबा दीजिएगा तो फिर से ये एक नए विंडो पर ले जाता है जहाँ पर आपको एक पॉपअप आएगा, उसको काट देना है। फिर देखिए लिखा हुआ है बी फार्मेसी डी फार्मेसी की काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है। फर्स्ट फेज़ का नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है 7 अक्टूबर से 12 अक्टूबर तक के लिए। क्लिक टू अप्लाई पर टच करना है आपको। टच करने के बाद आपको एक नया पेज फिर से खुल जाएगा जहां देखिए लिखा हुआ है कि सामान्य नामांकन प्रक्रिया की रजिस्ट्रेशन आईडी का प्रयोग यहां न करें। इसका क्या मतलब है, आपने जो व्यापम के लिए रजिस्ट्रेशन कराया था उसकी आईडी पासवर्ड यहाँ पर काम नहीं आएगी, इसके लिए नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। इसके लिए नीचे आ जाना है और आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक न्यू रजिस्ट्रेशन और एक एप्लीकेंट लॉगिन। आपको न्यू रजिस्ट्रेशन पर टच करना है। इस पर टच होने के बाद आपको टर्म कंडीशन दिखाया जाएगा, उस पर टिक कर देना है कि I understand and agree और एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पर टच कर देना है। इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि आप कौन से राज्य से हैं। अगर आप छत्तीसगढ़ से हैं तो छत्तीसगढ़ टच कीजिए, अगर बाहर से हैं तो अदर स्टेट टच कीजिए और सेव एंड कंटिन्यू पर टच कर देना है। इससे आपको एक नया ऑप्शन दिखाई देगा जहां पर बोला जा रहा है कि इंटर नेम, तो यहां पर आपको अपना नहीं बल्कि एग्ज़ाम का नाम टच करना है। PPHT 2021 पर टच करेंगे तो अपने आप पासिंग ईयर 2021 भरा हुआ आ जाएगा। इसके बाद आपको पूछा जा रहा है रोल नंबर।
आपको ये
सारी डिटेल्स जो भी मांगी जा रही हैं, आपका 2021 का रोल नंबर आपको एडमिट कार्ड पे मिल जाएगा। डेट ऑफ बर्थ आप इंटर कर दीजिए, अपना मोबाइल नंबर जिस पे ओटीपी आ सके, और फिर अपना कोई भी एक पासवर्ड बना लेना है जिससे आप बाद में लॉगिन कर पाएँ, क्योंकि इसी लॉगिन की वजह से आप लोग अपना आगे का काउंसलिंग का प्रोसेस पूरा कर पाएंगे।
इसके बाद कुछ स्टेप्स और होते हैं जो आपको रजिस्ट्रेशन के प्रक्रिया में पूरे करने होते हैं। जैसे कि आगे की विंडो में आपको पूछा जाएगा कि आपको कौन सी कॉलेज में एडमिशन लेना है। इसके लिए आपके सामने पूरे जितने भी कॉलेज हैं छत्तीसगढ़ में उनकी लिस्ट दिखाई जाएगी और आप उनको क्रम में जमा सकते हैं कि आपको किस कॉलेज में पहले एडमिशन चाहिए। अगर आपको वहाँ सीट मिल जाती है तो आपका अलॉटमेंट वहाँ कर दिया जाएगा। अगर नहीं हो पाता है तो आपने जो दूसरी नंबर पर कॉलेज की लिस्ट रखी होगी वहाँ पर आपको एडमिशन दे दिया जाएगा। इतना कर लेने के बाद आपका पहला स्टेप यानी कि रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस पूरा हो जाता है। रजिस्ट्रेशन कर लेने के बाद आपको एक आईडी और पासवर्ड दिया जाएगा जिससे आप बाद में इसमें लॉगिन कर सकते हैं।
रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाने के बाद दूसरा स्टेप आपको ये करना है कि डीवीसी के लिए आपको किसी पास के कॉलेज में जाना होगा, जिसकी जानकारी आपको आपकी आईडी पर दे दी जाएगी कि आपको कौन से कॉलेज में जाना है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप बी फार्मा का ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए और किसी तरह की दिक्कत होने पर आप वहां पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। PPHT से जुड़ी हुई सारी नोटिफिकेशन और न्यूज़ पाते रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए Agri Master को और बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए ताकि जैसे ही कोई नई वीडियो अपलोड हो आपको तुरंत पता चल सके।